हेलो गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल येशी डिजिटल एजुकेशन माईसेल्फ येशी आज का हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं लास्ट वीडियो में जो हमने टॉपिक लिया था वह हमने लिया था अर्थमेटिक मीं आगे चलते हैं उसी में सेंटर टेंडेंसी के तॉपिक में आग का टॉपिक है मारा मोड बहुलक भी बोलते हैं इसको और इसको हम जो अपनी कर सकते हैं और मोड को हम इनकेट करते हैं जान से मोड का जो साइन होता है इंडिकेट करने का वो होता है जैट मोड को भी हम अर्थमेटिक मीन की तरह थ्री पार्स में डिवाइड करेंगे फर्स सीरीज होगी इसकी इंडिविज्वल सीरीज सेकिंड होगी डिस्क्रीट सीरीज और लास्ट वन होगी चिंटिनियस से इंडिकेट करते हैं यानि कि उसमें सिफ सिफ एक्स कि विन होता है क्योंकि व्यर्टिकरियर शीरीज से क्या होता है हमारा हमारा खंडे शीरी में इसे एक्स और फ दौने ही चीज हमें चाहिट इन और continuous series में grouping बोलते हैं इसको CI और F हमें यह दौनों चीज़े given होती है CI से हमें X calculate करना होता है फिर X से हम आगे calculation करते हैं जैसे कि हमने arithmetic mean में किया था तो पहली हम series लेते हैं individual series mode एक बहुत important part है statics का और बहुती easy parts है सबसे ज़्यादा easy parts statics में हमारा mode होता है और mode की सबसे easy calculation है वो individual series की calculation है individual series में होता है क्या है इसमें हमें given होता है X जैसे 7, 8, 9, 6, 5, 9 इधर लिख लेता है 2, 8, 9, 6, 9 simple series है X हमें given है तो हमें इस से individual series से हमें mode calculate करना है तो कैसे calculate करेंगे mode है सबसे पहले इस series को हम ascending से descending order में लगाएंगे पहले सबसे पहले तो हम इसे Z से indicate करेंगे क्योंकि हमें mode calculate करना है तो हम इस series में देखेंगे कि कौन सी value हमारी सबसे ज़्यादा बार repeat होई है देखो seven one times है eight two times है nine one two three four four times है तो nine हमारा four times है six two times है five one time है two nine k reputation हमारी सबसे ज़्यादा हुए four times की तो यहाँ पर हमारा जो हो गया dad वह हो गया nine क्यों क्योंकि हमारे पास nine की reputation ज़्यादा है तो individual series हमारी बहुत easy series है बस इसमें हमें उस visit को find करना होता है जिसका repetition सबसे ज्यादा बार हुआ है, नायल का repetition ज्यादा बार हुआ है तो इसलिए हमारा 9 mode हो गया है इसके बाद हमारा discrete series आप इसका screenshot ले लिजे मैं इसको फिर रफ कर देती हुआ जोड़ी दूसरी सिरीज हमारी discrete series इसमें X और F given होता है X or F थो इस पर given होता है लेकिन इसमें 2 method होता है एक तो होता है simple method next होता है मारा grouping method यानि कि यह टो method से solve होती है Turn, इसमें हमें X और send Li होता है और हमें इसके साथ fair F b given होगा हमें X भी given है और इसमें हमें F b b given है तो हमें simple method सेоду X series का मोड निकालना है, हम कैसे calculate करेंगे हम सिर्फ frequency को देखेंगे और frequency में हम उस digit को देखेंगे जिसकी value ज़्यादा है तो हमें यह 2, 4, 10, 9, 7 5 digit दी गई है तो हमें इस सबसे value किसकी ज़्यादा है 10 की, तो 10 के सामने क्या है x, 30 तो इसका जो add हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा 30 इसकी value सबसे ज़्यादा है value के सामने वाला जो भी x है वो हमारा z से indicate होगा तो z is equal to हमारा 30 easy है ना बहुत अब grouping method grouping method के लिए मैं यह थोड़ा सा space कर लेती हूँ यहाँ पर रफ करके grouping method को सब ध्यान से देखेंगे और grouping method के वीडियो को दो बार देखेंगे यहाँ पर हमारा है grouping method हमें पता है कि इसमें हमें x given होगा और इसमें हमें f given होगा तो x हमें क्या है 5, 6, 7 और हमें इसमें f given होगा 6, 11 9, 5, 3 अब देखो इसमें हम simple method क्यों नहीं लगा सकते हैं यहाँ पर भी simple method लगा सकते हैं हमें question में थोड़े की पिना कि simple method से करना है या grouping method से करना simple method का rule क्या था जिसकी भी value सबसे ज़्यादा होगे उसके सामने वाला x हमारा z होगा mode होगा लेकिन अगर हम यहाँ पर value देखें तो इसकी value ज़्यादा है 12 लेकिन इसकी value ज़्यादा है 12 बट यह repeat हो रहे है ना दो बार अब आप x क्या लोगे या तो 3 लोगे या फिर 7 लोगे तो उसके लिए यह grouping method है इसमें हमें group बनाने होते है हम group कैसे बनाएंगे ऐसे एक series बना लेंगे second, second, third, third, third अलग-अलग columns बना लीजिए हमें सबसे पहले क्या करना है यहां पर लिखा हुआ है हमारा second सिर्फ इस टाइम हमें सिर्फ frequency को देखना है calculate करते समें हमें सिर्फ frequency देखनी है उसके बाद हम last में जब z calculate करेंगे तब हम x को देखेंगे अब हम इस पर आजाबते हैं अब यह number हमने लिखा है यहां पर second ठीक है तो हमें क्या करना इसमें groups बनाने है जैसे कि नाम से इंडिकेट हो रहा है कि हमें grouping method से solve करने हैं तो groups बनाने है एक second का group बनेगा एक second का group बनेगा फिथर्ड का बनेगा अब दूसरा वाला भी हमारा second है तो इसमें क्या करेंगे उपर का एक छोड़ देंगे और फिर दो दो के पेर बना देंगे अब यहां पर एक single बचा लेकिन हमें तो दो की पेर बनाने है तो इसे भी छोड़ देंगे क्योंकि इसके साथ पेर चाहिए अब इन दौनों को add कर लेंगे 20, 12, 5, 3, 2, 5 ठीक ध्यान से देखना इस चीज़ को बिलकुल आगे यह क्या है 3 तो इट मींज हमें 3-3 के पेर बनाने है उपर से स्टार्ट करेंगे 3-3 के पेर अब दो बच रहे हैं लेकिन हमें पेर तो 3-3 के बनाने है तो 3 के पेर बनाने के लिए उपर का फिस एक छोड़ देंगे और इन 3 के पेर बना लेंगे तो 3 के पेर बनाया हमने तो 12 और 9, 21, 21 और 11, 32 और इन 3 के पेर बनाया हमने तो 5 और 5, 10 अब फिल 3 के पेर बनाना है तो इस वाले फ्ञेयल में हम उपर के दो छोड़ेंगे और फ्रीके प्राइव बनाएंगे ठीक अब इन तीनों को अब एड कर ले 17 सक्रावय स्थुलादे और इन को बैंतनकर यह बनाने को डिमना है फिर फिर ने सय अपर का एक राकश्य कर लेना है और फिर दो दो के पेर बना लेने है और थर्ड वाले में क्या क्या उपर से तीन-तीन के पेर बनाए और उनको प्लस कर दिया फोर्ट वाले में हमने क्या क्या उपर से एक छोड़ के तीन-तीन के उपर से 6 हमने हाइड कर लिया और लास्ट वाल में हमने क्या क्या उपर के द किis कEI 20 कि उसको खरकल कर देंगे इसमिंगा किसकी है 26 की इसको सखरकल तर लेंगे इसने थैटी टू और इसमें 26 जुब बड़ी बड़ी वैल्यू थी हमने उनको सरकल कर लिया अब हम यहां पर डालेंगे टेली मारक्स अब जो जो मने सरकल के तो बगड़ है अब सक्षड इसमें 21 में सर्कल 4 के आदे किसको नाइन को uelग को एक corrup प्र्षज नाइन के आगे है और ट hunting आगे टैली माक्थ स्लक्रता देंगे अब यहां पर आजा सध्रिया那ग के लिए इलाइवन को तो एक लिएम जांगे और नािन कि आगे हमने टैली मार्क्स लगा दिये इसके बाद 26 किसको आया था उपर के 3 को एड़ करके तो उपर के 3 के आगे हमने टैली मार्क्स लगा दिये 32 किसको आया था उपर से 1 छोड़ के 3 को तो 1 छोड़ के 3 को 26 उपर के 2 छोड़ के 3 को ऐसी तो आये था मारा जिस जिसको add करने से बड़ी डिजिट आ रही है उसके आगे tally marks लगा देंगे इसके बाद हमें एक column और बनाना है रिमार्क्स का तो कितने tally marks होई यहां पर one calculate कर लेंगे count कर लेंगे जिससे आपको याद रहेगा कि आपने कितने करें three और one हमारे टैली marks लग गए अब यहां पर one three five three one अब इसमें से हमें mode calculate करने के लिए जो भी सबसे highest value होगी हम उसको circle कर लेंगे सबसे ज्यादे highest value क्या है हमारी five तो five के सामने की जो भी जिदिस होगी यानि कि जो भी x होगा वह हमारा जैट होगा तो यहां पर हमारी जैट की value क्या है grouping method से इसका screenshot ले लिजे और इसको वीडियो को एक बारी और देखना जिससे कि आपको यह grouping method से और टैली marks निकालना आचे है easily चलो अब calculate करते है continuous series जो हमारी continuous series होती है यह भी दो ही पार्ट्स में डिवाइड होती है एक simple method में और एक grouping method में तो पहले simple method ले ले लेते हैं continuous series में हमें हमें CI given होती है और इसमें हमें पताए कि इसमें हमें F given होता है ठीक है तो simple method में नाम सी पता चलता है कि simple method है सिंपल में हमें क्या करना है फिर्क्वेंसी पे जाना है फिर्क्वेंसी में देखना है किसकी वैल्यू सबसे जाता है इसमें हमारी सबसे वैल्यू जादा किसकी है कि लेकिन हम क्या करते हैं मोड में हमेशा उसके सामने वाला लेते हैं और वह हमारा जैड हो जाता है मोड लेकिन इसे हमें सामने क्या है हमें तो इसमें इसमें 30 भी है 40 भी यानके 30 से लेके 40 तक है तो हम इसमें लेंगे क्या उसके लिए उसमें हमें फॉर्मूला पुट करना पड़ता है कैसे पूट करेंगे फॉर्मूला क्या इसका जैड इस इकल टू स्मॉल एल एल वन प्लस एफ वन माइनस एफ जीरो माइनस एफ जीरो माइनस एफ टू इंटू आई एफ वन जो क्यों होता है हमारा एफ वन होता है हमारे सबसे हाइस्ट वैल्यू एफ वन हाइस्ट वैल्यू जिस पर हमने सरकल किया है एफ जीरो जो होती है हमारी हाइस्ट वैल्यू से अपर वैल्यू अपर वैल्यू और अब हम यहां पर हमारे पास एफ वन है गया एफ जीर और लवन क्या होता है हमारा लोवर वैल्यू आफ यानि कि यह वह हमारा होगा लवन बस हमें वैल्यू पुट करनी है बस फॉर्मूले में हमें वैल्यू पुट करनी है स्क्रीन बस हमें लेते हैं इसका गूपिंग मैथ और इस सब को रफ कर देते हैं क्यूंकि हमें इसमें क्याल्कुलेशन बड़ी करनी पड़ी है है सी बिखवी हमें हरते हैं है हम ने किया था सबसे सिंपल मैठमें क conserv सिött उसमें फॉर्मुला पुट शुम रंत किया यह लेकिन इसके विए रहे सब्सक्रणे कौन क्या करेंगे गूरूपिक में भि sürग में में गूरू बनाएंगे तो है inclined सायं का सै款 more फिर थर्ड का थर्ड का सकंड नने कैसे बनाया था दो जोड़के गुरुप बना लिय थAY अभी नीचे एकड थो गया कि में चोड़ देंगे विल्के रद करना है हमें 33 के ग्रूप बनाने है यानि कि हमने हमें 33 डिजिट को एड करना है एक हमारा रहा गया इसको छोड़ देंगे इन तीनों के ठीक है अब इसमें फेसे 33 के ग्रूप बनाने तो कैसे करेंगे वन को हाइड कर लेंगे उसके नीचे से 33 के ग्रूप बना लेंगे इन त के शर्ट के इन दो को छोड़ेंगे देंगे क्या यहां के यहां का यह को आद करीने लिक्ष में अब इनके tally marks लगा लें लगाओ इसकी highest value है 19 किसकी से आया है 10 से और 9 से इसकी है 14 दो-दो के pair थे एक छोड़के 2 और 2 तो किसकी से आया है 10 से और हमारा एक 4 से यह 23 तीन-तीन के pair है तो 4 से 10 से और 9 से 21 एक छोड़के 3-3 के pair है तो 10 से 9 से और 2 से यह 24 है किसे आया है 2 को छोड़के 3 से तो यह 10 से 4 से और इस वाले 10 से इन तीनों को जोड़के तो यह आया है अब हम अपने टैली मार्क को काउंट कर लेते हैं 1 3 5 3 1 किसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा है रिमार्क में हाइस्ट वैल्यू देखेंगे 5 की ज़्यादा है तो 5 किस से आया है किसके अंडर में आ रहा है 20 और 25 के अंडर में आया है अब गुरूपिंग मैथड में हमने जिस आरे अगड़ करते हैं कैसे ल वन प्लस एवरन मैनास ऐफ जीरो अप़न टू एफ बन मैनस ऐफ़जीरो मैनस ऐफ जीरो मैनस ऐफ्टू इन्टू अ उसकी अपर वैल्यू F0 अपर वैल्यू F2 जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा है उसकी लोगर वैल्यू और आई डिफ्रेंट ओफ कितने का है इधर कल्कुलेट कर लेता है 20 प्लस 6 अपन 7 इंटू 5 तो हमारा क्या आएगा इसको कल्कुलेट करके 24.285 तो हमारा कंटेनर सिरीज का जैड क्या होग जाएगा हमारा जैड होगा 24.285 हमने क्या किया पहले हमने आप नो मलिया को हमने और यह अपर रोलिय को हमने फड्रू मलिया और गो हमने फ्तु मानलिया was हमारी हाइस्ट वैलिउ आई थी उसकी लोर वैल्लीउ को मने एल वन लिया हमने फॉर्मूला लिया फॉर्मूलम में सारी वैल्ली टीक्राइट किया तो हमारे पास जैडा किया तेक है अभ मैंने आपको अमोड की तीनों ही सीरीज बता दिया इंडिजिजिल सीरीज भी डिसे स सीरी से मैंने नहीं सिंपल मैथे विक विता दिए हैं और गृपिंग मैथे देखिया बहुत इजी मेथाद को एक जाय देखिया और कोई प्रॉब्लम हो तो मैं हुई उए मेरी वीडियो को आप जाद जाद लाइक करें और सब्सक्राइब करें